हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में हम अनबॉक्सिंग करेंगे HDMI to AV converter की। दोस्तों, ये डिवाइस उन लोगों के लिए बहुत काम की चीज़ है जिनके पास पुराने टाइप के TV हैं, जिनमें कि HDMI input नहीं होता था। अब अगर वे लोग कोई HDMI device use करना चाहें, जैसे कि fire TV stick या कोई एंड्रॉयड बॉक्स या कोई video game जो कि HDMI output देता है, तो वे इस डिवाइस को यूज़ करके HDMI output वाले डिवाइस को अपने TV के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। दोस्तों, इसे मैंने Amazon से परचेज़ किया है। कीमत सिर्फ दो सौ नौ रुपये है। बॉक्स खोलने पर हमें मिलती है एक ये छोटी सी प्लास्टिक की ट्रे, जिसके अंदर रखा हुआ है HDMI to AV converter. यहाँ इसका HDMI input point है, जहाँ पर हम HDMI input देंगे और इस साइड से हमें मिलेगा AV output. ये इसका पावर पॉइंट है, जहाँ हम पावर इनपुट देंगे, और ये एक switch दिया है जिससे हम इसे NTSC और PAL में switch कर सकते हैं। इस साइड ब्लैंक है, पीछे भी कुछ नहीं है। काफ़ी अच्छी प्लास्टिक में अच्छी फिनिश के साथ है। साथ ही हमें मिलता है ये पावर केबल, करीब हाफ मीटर लेंथ होगी इसकी। चार्जर साथ में नहीं मिलता है। तो चलिए इसे TV के साथ कनेक्ट करके टेस्ट करते हैं। ये हमारे TV की बैक साइड है और ये है इसके AV ports. हमें इन्हीं पोर्ट्स पर एक HDMI device connect करना है। तो यहाँ हम एक fire TV stick ले रहे हैं जिससे हमें HDMI output मिलता है। अब हम HDMI to AV converter लेंगे और इसके इनपुट पर fire TV stick को या जो भी हमारा HDMI device है उसे कनेक्ट कर देंगे। इस तरह से डिवाइस के दूसरे एंड पर जहां से हमें AV output मिलता है, एक AV cable लेंगे और उसे कनेक्ट करेंगे। AV cable हमें अलग से परचेज़ करनी पड़ेगी क्योंकि वो इसके साथ नहीं मिलती है।
येलो कलर आमतौर पर वीडियो आउटपुट होता है एंड वाइट एंड रेड ये ऑडियो लेफ्ट एंड राइट। तो कलर के हिसाब से केबल को कनेक्ट करेंगे। फिर केबल का दूसरा एंड उसी कलर कॉम्बिनेशन के हिसाब से टीवी के एवी पोर्ट्स पर कनेक्ट कर देंगे। हो गया कनेक्शन। ये देखिए कुछ इस तरह का सेटअप हमारा बनेगा। Fire TV stick, HDMI to AV converter and फिर ये एवी केबल। तो चलिए अब इसको हम ऑन करके देखते हैं। टीवी को हमने एवी मोड पर सेट कर दिया है। एवी पर वीडियो क्वालिटी थोड़ी सी HDMI के कंपैरेटिवली लो होती है, लेकिन जिनके टीवी में HDMI port ना हो तो उन्हें थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ यहाँ करना पड़ेगा। दोस्तों, कभी-कभी आपको ये नो सिग्नल देखने को मिल सकता है, तो अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम आए तो आपको बस इतना करना है कि मोबाइल का एक चार्जर लेना है, इस तरह का। चार्जर हमें अलग से परचेज़ करना होगा क्योंकि हमें HDMI to AV converter के साथ चार्जर नहीं मिलता है। अब हमें चार्जर को प्लग इन करने के बाद इस पॉइंट पर कनेक्ट कर देना है। इससे इस कन्वर्टर को अपनी एक डेडिकेटेड पावर मिल जाएगी और ये HDMI से पावर लेना बंद कर देगा। फिर ये नो सिग्नल की प्रॉब्लम आपको दोबारा देखने को नहीं मिलेगी। तो दोस्तों, इस तरह से आप अपने किसी भी नॉर्मल टीवी में जिसमें HDMI port ना हो एक HDMI device लगा सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी और काम की लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, share करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.